आपको ये क्लासेस अच्छी लगती है, आप सभी लोग सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक करना मत भूलिएगा सभी लोग। डबल एस एल क्या शेयर, सब्सक्राइब और लाइक बिल्कुल करना मत भूलिएगा। आप सभी को मजा आएगा क्लास में। केवल केवल आपका मैं एक से दो मिनट का समय लूंगी और आपको एक नई चीज सिखा के जाऊंगी। तो शुरुआत करते हैं पहले सवाल की अपनी। सवाल है, एक छात्र एक कक्षा को पांच बटे तीन के बदले तीन बटे पांच से गुना करता है। एक छात्र एक संख्या को करता है तो उसकी गणना में कितनी प्रतिशत की त्रुटि हुई, मतलब आपका एरर बताना है। क्या बताना है आपका एरर आपको निकालना है। देखो छात्र को मल्टीप्लाई करना था किससे, पांच बटे तीन से, लेकिन उसने कर दिया किससे, तीन बटे पांच से। जब भी आपका इस टाइप का सवाल आए तब से पहले आप क्या करोगे, तीन और पांच जो आपका डिनोमिनेटर है तीन और पांच उसका एलसीएम लेंगे। कितना आएगा एलसीएम इनका, पंद्रह एलसीएम आ जाएगा। तो क्योंकि हमें क्या है, जो फ्रैक्शन में जो कुछ दे रखा होता है वो हमें पसंद नहीं आता। हमने मल्टीप्लाई किया तो वैल्यू निकाली, पांच बटे तीन को मल्टीप्लाई किया पंद्रह से, तीन बटे पांच को किया हमने मल्टीप्लाई पंद्रह से, थ्री फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। ठीक है, हमें मल्टीप्लाई किससे करना था, पांच बटे तीन से करना था, ये आपका राइट था, लेकिन कर किससे दिया, इससे कर दिया, ये रॉन्ग था। तो राइट माइनस रॉन्ग अपॉन का राइट इंटू का हंड्रेड, कितनी गलती हुई, ट्वेंटी फाइव माइनस का फिफ्टीन, थ्री सॉरी थ्री से नाइन है, सॉरी नाइन है ये, ट्वेंटी फाइव माइनस का नाइन अपॉन का ट्वेंटी फाइव इंटू का हंड्रेड, कितना हो जाएगा आपका, निकाल लीजिए, सिक्सटीन अपॉन का सिक्सटीन अपॉन का ट्वेंटी फाइव इंटू का हंड्रेड, सिक्सटी फोर परसेंट, कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर परसेंट आपका बिल्कुल सही जवाब है। कितना हो गया आंसर, सिक्सटी फोर। क्लियर हो गया हो सभी को आंसर सिक्सटी फोर। सिंपल क्या किया, इन दोनों वैल्यूज को पकड़ा, दोनों के एलसीएम लेके मल्टीप्लाई कर दिया, जो वैल्यू आई राइट ये था, रॉन्ग ये था, मल्टीप्लाई करना इससे था, कर इससे दिया, राइट माइनस रॉन्ग अपॉन का राइट इंटू का हंड्रेड, इसको अप्लाई किया और आपने निकाल लिया कि एरर कितना आया। पहला सवाल आपका ये था। दूसरा सवाल देखते हैं हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल आपका क्लॉक का सवाल है, जरा ध्यान से देखिएगा। एक घड़ी की घंटे वाली सुई साढ़े चार पर उत्तर दिशा में है, साढ़े चार बजे एक घड़े की घंटे वाली सुई, ठीक है, तो सात बजे की मिनट वाली सुई किस दिशा में होगी? क्लियर हो गया सवाल आपको। अब सवाल को जरा अच्छे से देखिएगा। अभी क्या है, मैं घड़ी बना रही हूँ, ठीक है, घड़ी में ये आपके बारह बज गए, ये आपके छह बज गए, ये आपके तीन बज गए, ये आपके नौ बज गए, ठीक है। अभी बज रहा है आपका साढ़े चार, मतलब तीन चार, एक घर सुई यहाँ पे है आपकी और एक सुई आपकी यहाँ पे है, ठीक है, साढ़े चार बज रहे हैं, ये है, ये आपकी मिनट की सुई है और ये आपकी घंटे की सुई होगी, ठीक है, साढ़े चार बज रहे हैं। पर ऐसा बोला जा रहा है कि घंटे की सुई यहाँ नहीं है, कहाँ पे है, आपकी उत्तर की ओर है। मतलब कितना एंगल मूव मूव कर दिया, माइनस का नाइनटी प्लस का फोर्टी फाइव कितना हो गया, कितना हो गया? 145 145 इसने पीछे मूव कर दिया। ठीक है, यहाँ से यहाँ पे। सेम इतना 45 और 90 मूव करेंगे। अब देखिएगा, अब कहाँ पे हम लोग? अब बज रहे हैं घड़ी में सात। ये रहा छह, ये रहा तीन, ये रहा नौ। घड़ी में बज रहे हैं आपके, ये रहे सात। सात बज रहे हैं, ये लीजिए, सात बजा दी हमने घड़ी के अंदर। तो बताना मिनट की सुई, मिनट की सुई कौन सी दिशा शो करेगी? सेम वही करो, इसको भी आप घुमा दो घड़ी की विपरीत दिशा में, घड़ी की विपरीत दिशा में आप मूव कर दो इसको भी, विपरीत दिशा में मूव कर दीजिए। ये रही विपरीत दिशा, कौन सी जाए, कौन सी दिशा में ऐसे गए हैं, सेम ऐसे इसको मूव कर दीजिए। कितना? For ninety plus forty five इधर आ जाएगा। तो कौन सी दिशा हो गई ये? ये आपका वेस्ट है, ये आपका साउथ है। कितना हो गया? साउथ वेस्ट आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ आपको सवाल कैसे हुआ था? सवाल समझ में आया? इसमें हमने क्या किया, यहाँ से यहाँ चले गए, माइनस का 90 प्लस 45 मूव किया। सेम ऐसे करो ना, 90 और 45 इसको इसी दिशा में मूव कर दो, घड़ी की उल्टी दिशा में, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका साउथ वेस्ट। आई होप आपको सवाल अच्छा लगा होगा। ये दोनों ही सवाल आपके एग्जाम लेवल के सवाल। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो, आपसे देखो अब आपके कहने पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल करवाया, इसलिए मैंने क्वेश्चन। अगर आपको अच्छे लगे हो सवाल तो आप सभी लोग शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलेगा, ठीक है। सभी लोग कोई भी मिस नहीं करेगा, शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करना।